नमस्कार दोस्तों, मैं yogacharya bajrang. घुटनों की समस्याओं को लेके मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हैं और उसी वीडियो को देखते हुए लोग अपना घर में एक्सरसाइज कर रहे हैं, योगा कर रहे हैं। अच्छी बात है, लोग ठीक हो रहे हैं और मेरी भी यही इच्छा है कि आप घर बैठे फ्री का इलाज करें और आपके घुटने ठीक हो जाए। उसके बावजूद मैं कहता हूं कि अगर आपको कोई प्रश्न है, आपका कोई सवाल है तो मेरे को कमेंट कीजिए, व्हाट्सएप पे मेरे को भेज दीजिए। तो उन्हीं में से कुछ सवाल हैं और कुछ नहीं, बहुत लोगों के ये सवाल हैं और कई प्रकार के सवाल हैं। तो घुटनों की समस्याओं को लेके ये आज मैं जवाब दे रहा हूँ। इससे बहुत सारे लोगों के जो सवाल हैं वो एक ही वीडियो में आ जाएंगे और जो नए हैं वो भी ध्यान से देख ले। हो सकता है कल को फिर आप वीडियो देख के फिर प्रश्न पूछेंगे। तो मैं सभी के जवाब दे रहा हूँ जो आपकी ही समस्या है कि क्या-क्या समस्या होती है और आप विचलित हो जाते हैं कि क्या करें क्या ना करें। तो आइए, पहला सवाल है आया है किसी का, और अधिकतर ये सवाल आता है कि घुटनों में कट-कट की आवाज़। घुटनों में कट-कट की आवाज़ के लिए मैंने वीडियो दो तीन बना रखे हैं। पाँच चार दिन पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था। क्यों आती है, मैंने पहले बताया था, जब हड्डियां चिपक जाती हैं, जो गैप है वो कम हो जाता है, तो इस वजह से दोनों हड्डियां टकराती है तो घुटने में कट-कट की आवाज़ आती है। और इस पे मैंने वीडियो बना रखा है, तो आप उस वीडियो में देख लीजिए और वो वीडियो कर लीजिए। जिनके कट-कट की आवाज़ आती है सिर्फ वो वो ही वीडियो करे। मेरा चैनल है योगाचार्य बजरंग, जो नए हैं उनको मैं बता रहा हूँ, आप मेरे चैनल पे सारे जो वीडियो है इनसे संबंधित देख पाएंगे। और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और लाइक भी कर दीजिए। तो कटकट की आवाज़ के लिए समाधान बता दिया, मैंने वीडियो बना रखा है, आप वो कर लीजिए। उसमें क्या है मेन, उसमें है कि पैरों में वेट बांध के, पैरों में वजन बांध के आप करोगे तो ये समस्या आपकी खत्म हो जाएगी महीने में, दो महीने में। ठीक है, पहला हो गया पूरा। अब दूसरा है, अधिक सूजन हो तो क्या करें। अगर घुटने में अधिक सूजन है, कईयों की सूजन होती है, कई प्रकार से सूजन आ जाती है, तो वो क्या करें। मैंने इस पे एक थेरेपी का वीडियो बना रखे है कि अगर आपका अधिक सूजन है, हो सकता है आपको योग ना कर पा रहे हैं, तो आप थेरेपी कर लीजिए, पटेले को फ्री कर लीजिए और पैर के ऊपर से और नीचे से, यानी कि घुटने के ऊपर से और घुटने के नीचे से आप मसाज कर लीजिए, उसकी रबिंग कर लीजिए, तो ये सूजन में आपको राहत मिलेगी। इसका वीडियो भी मैंने बना रखा है, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं कि घुटनों में सूजन हो तो हम क्या करें। अगला है, अधिक दर्द हो तो क्या करें। ये प्रश्न बहुत सारे पूछते हैं क्योंकि कईयों के भयानक दर्द रहता है, उनसे योगा नहीं होता, तो क्या करें। उनके लिए मैंने गर्म पानी में फिटकरी मिला के सिकाई का एक वीडियो बना रखा है। आपके घुटनों में अधिक दर्द है या सूजन है तो मैंने वो वीडियो बना रखा है, गर्म पानी में फिटकरी मिला के आप उसका सेक कीजिए।
अधिक दर्द होगा, धीरे धीरे कम होगा, उसके बाद आप व्यायाम चालू कर दीजिए। अगला है मालिश कब करें। ये कई बार फ़ोन करके पूछते हैं, व्हाट्सएप पे पूछते हैं कि मालिश कब करें, कब उत्तम रहती है मालिश। मैं कहता हूँ कि अगर आप मालिश करते हैं तो सुबह और शाम करें। योगा करने से पहले आप मालिश करें, पाँच मिनट तक मालिश करें और शाम को भी योगा करने से पहले पाँच मिनट तक मालिश करें। मालिश कैसे करनी है इसका भी मैंने वीडियो बना रखा है कि घुटनों के चारों तरफ कैसे हमें हाथों को घुमाना है, पटेले के चारों तरफ कैसे हाथों को घुमाना है, इसका वीडियो भी मैंने बना रखा है। मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं मेरे चैनल पे घुटनों से संबंधित अलग-अलग जो सवाल आते हैं उसी पे मैं एक वीडियो बना देता हूँ। जो नए हैं वो ध्यान से देख लें, क्योंकि मेरे चैनल है yogacharya bajrang, आप उस पर जाइए, योगाचार्य बजरंग लिखिए यूट्यूब पे और सब्सक्राइब कीजिए तो सारे वीडियो आ जाएंगे। तो नए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप देखना चाहते हैं, घुटनों की समस्याओं को दूर करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे आइए और घुटनों की समस्या से छुटकारा पाइए। तो मालिश कब करनी है? एक्सरसाइज करने से पहले आप मालिश करेंगे तो अधिक फायदेमंद रहेगी। अगला है शुरुआत में कौन-कौन से आसन करें। अधिकतर लोग पूछते हैं कि शुरुआत में गुरुजी कौन-कौन से आसन करें। जो बिल्कुल नए हैं, मेरे चैनल पे भी नए हैं या जिनके घुटनों में दर्द है, उन्होंने कभी भी एक्सरसाइज जीवन में नहीं की और वो चाहते हैं कि मेरे घुटने ठीक हो जाएं, तो मैंने चार से पांच एक्सरसाइज के वीडियो बना रखे हैं, अलग से स्पेशल भी बना रखा है और हर एक वीडियो में मैं बताता हूं कि मेरे चार एक्सरसाइज सभी को करनी है और जो नए हैं वो चार एक्सरसाइज से ही शुरू करें। शुरुआत में कठिन एक्सरसाइज ना करें, पैर नहीं मुड़े तो ज़बरदस्ती ना मोड़े, कोई भी एक्सरसाइज हमें ज़बरदस्ती नहीं करनी है, अधिक दर्द बढ़ जाएगा। तो इस वजह से मैंने चार एक्सरसाइज बड़े ही सरल बना रखी है जो हर कोई कर सकता है, शुरुआत में भी कर सकता है। तो चार एक्सरसाइज से हमें शुरू करनी है। अगला है, एक ये भी समस्या है, कई पूछते हैं कि क्या खाएं क्या ना खाएं। अधिकतर लोगों का सवाल है कि गुरुजी हमें बता दीजिए हमें क्या खाना है क्या नहीं खाना। ये मैंने वीडियो में बता रखा है स्पेशल कि क्या चीज़ खानी है हमें, क्या चीज़ हमें नहीं खानी है। इस फिर मैं बता देता हूँ क्या ना खाएं और क्या खाएं। आपको खट्टी चीज़ नहीं खानी है। आपके अगर जोड़ों में दर्द है, घुटनों के दर्द के अलावा जोड़ों में भी दर्द है, शरीर के कहीं भी दर्द है, तो आप खट्टी चीज़ें बिल्कुल भी ना खाएं। बाई बादे की चीज़ें भी आपको नहीं खानी चाहिए, ये चीज़ें आपको नहीं खानी चाहिए। क्या खाएं इनके अलावा, खट्टी और बाई बादे की जो चीज़ें हैं उनके अलावा आप कुछ भी खा सकते हैं। अगर आप और अच्छी चीज़ें खाना चाहते हैं तो मैंने बता रखा है कि आप तीन अखरोट रोज़ाना खाएं, रात को पानी में भिगो दें और वो सुबह खाली पेट खाएं। इनके अलावा मैंने और भी औषधि बता रखी है, इसका भी मैंने वीडियो बना रखा है कि जोड़ों के दर्द में हमें क्या खाना चाहिए, इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, ये आप देख सकते हैं। फिर भी ना आए तो मेरे पास व्हाट्सअप कर देना।
कि हमें ये वीडियो चाहिए, मैं आपको वो वीडियो आपके व्हाट्सएप पे डाल दूंगा। आप अपना नाम और जो स्थान है, कोई डिस्ट्रिक्ट है या राज्य है, वो नाम लिख के मेरे पास व्हाट्सएप कर देना कि क्या खाए ना खाए का वीडियो भेजो या मालिश का वीडियो भेजो, मैं आपको वीडियो इनमें से संबंधित है या और भी है, मैं आपको वीडियो डाल दूंगा, आप देखते रहना अगर आपको ना मिले तो चैनल पे। अगला है सातवां, चोट लगने के बाद क्या करें। ये भी एक समस्या है, एक्सीडेंट हो जाना, छोटी मोटी चोट लगना, घुटने के बल मोटरसाइकिल से गिर जाना, चोट लग गई तो पूछते हैं कि हम आसन शुरू कर दें? नहीं, अगर आपके चोट लगी हुई है तो आप कुछ दिन आराम करेंगे, सेक करेंगे, गर्म या ठंडा वो मैं बता दूंगा कि किस प्रकार करना है। चोट लगने के बाद आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे, हो सकता है आपको फ्रैक्चर हो गया हो तो कुछ दिन आप आराम करेंगे, फिर डॉक्टर से सलाह करने के बाद आप एक्सरसाइज शुरू करेंगे। ऐसा नहीं है कि घुटनों के दर्द ठीक हो जाते हैं, चलो चोट लग गई एक्सरसाइज शुरू कर दे, नहीं, ये ध्यान दे लीजिए, आप सभी के लिए है ये। चोट लगने के बाद एक्सरसाइज ना करें, उसका ट्रीटमेंट पहले जो डॉक्टर बोलता है वो करें। हो सकता है फ्रैक्चर हो गया हो तो धीरे धीरे उसकी रिपोर्ट भेजना फिर मेरे पास महीने दो महीने के बाद, फिर मैं आपको बता दूंगा या डॉक्टर से पूछ लेना। ये ध्यान देना है, अपने आप कुछ भी मत करना, कभी खुद ही डॉक्टर बन के बैठ जाओ। अगला है, बैठकर उठने में दर्द होता है, ये भी एक आम समस्या है। बोलो गुरुजी जब भी हम बैठे होते हैं और जब उठते हैं तो एकदम से दर्द होता है, क्या करें? पिछले दिनों ही मैंने इसका वीडियो बनाया है कि बैठ के उठने में दर्द हो तो हम क्या करें। ये वीडियो को आप ध्यान से देख लेना, ये वीडियो मैंने पिछले दिन ही बनाया है, यानी कि एक सप्ताह हो गया। आप इस वीडियो में देख लीजिए, आप बैठे हैं तो उठने से पहले आपको कौन सी क्रिया करनी है ताकि आपको दर्द ना हो, तो आप ये वीडियो में देख सकते हैं। और मैंने कहा ना, वीडियो आपको नहीं मिले तो मेरे पास व्हाट्सअप कर देना कि बैठ के उठने में दर्द होता है, ये वीडियो गुरुजी भेज दीजिए, मैं आपके पास आपके व्हाट्सएप पे भेज दूंगा। अगला है, सिकाई कब करें, कैसे करें। अब आता है ये सवाल, सिकाई कब करें, कैसे करें, ठंडी करें या गर्म करें, ये भी एक मुख्य सवाल है। सिकाई कब करें, मैंने कहा कि सूजन आया हुआ हो या अधिक दर्द हो तब हमें सिकाई करनी है, ठीक है। कैसे करें, ये मैंने वीडियो बना रखा है कि कैसे करनी है सिकाई। गर्म पानी में फिटकरी डाल के और उसमें टावल से सिकाई करनी है, ये मैंने बता रखा मेरे वीडियो में, अलग से नहीं बताऊंगा, समय खराब होगा, वीडियो ज़्यादा बड़ा बन जाएगा। सारे मेरे वीडियो मैंने बना रखे हैं। अब आता है ठंडी या गर्म। अगर आपके चोट लगी हुई है, आपके चोट लगने के कारण आपको सूजन आया हुआ है, तो आप ठंडी सिकाई करें।
अगर आपके घुटनों के नीचे दर्द है तब भी आप ठंडी सिकाई करें, ये मैंने बता रखा है, वीडियो में बता रखा है। गर्म सिकाई, अगर आपको वैसे ही सूजन आया हुआ है, वैसे दर्द हो रहा है, आम कई सालों से दर्द हो रहा है, कई महीनों से दर्द हो रहा है, तब आप गर्म सिकाई करें फिटकरी के पानी से। ठंडी करना है चोट की वजह से, सूजन आ जाने की वजह से, तब ठंडी सिकाई करनी है। गर्म सिकाई जब आम दिनों में हमें सूजन आ जाए, दर्द हो, तब हमें गर्म सिकाई करनी है। अगला है एक महत्वपूर्ण प्रश्न, कई पूछते हैं, विश्वास नहीं होता, क्या योग करने से घुटने ठीक हो जाएंगे? सभी के मन में प्रश्न उठता है कि मेरे घुटने में दर्द है, दवाई खा रहा हूँ, हो सकता है योग से ठीक ना हो। सभी पूछते भी हैं क्या योग से घुटने ठीक हो जाएंगे, किसी को विश्वास नहीं होता। मैं कहता हूँ कि मैंने पहले वीडियो बना रखा है कि अगर आपके घुटने 80% तक खराब हैं तो आपके घुटने योग करने से ठीक हो जाएंगे। 50 वालों के तो जल्दी हो जाएंगे, 80 वालों को कुछ समय लगेगा। हाँ, 90 से 100 के बीच में मैं कह नहीं सकता, इसमें कम चांस रहता है कि 50-50 चांस रहता है ठीक भी हो जाए या ना भी हो। इनमें ऑपरेशन की दिक्कत आती है, तब ऑपरेशन करा लो। ऑपरेशन भी कब कराना है, जब लास्ट स्टेज में आ जाए, हमें से एक कदम भी नहीं चला जाता, तब जाके हमें ऑपरेशन करा लेना है। ऑपरेशन से कुछ फ़ायदा हो तो। अगर कोशिश करें 80% तक घुटने खराब हैं तो आप योग के द्वारा ठीक हो सकते हैं। मेरे सारे वीडियो देख के जिसको जो समस्या है वही वही वीडियो देखे और वही करे। एक या दो वीडियो कर लीजिए, उससे संबंधित मैंने बना रखे हैं, तो आप ठीक हो सकते हैं। तो मैंने आज आपके 10 प्रश्नों के उत्तर दे दिए हैं और 10 प्रश्नों में मतलब हजारों लोगों के जो सवाल थे वो आ गए हैं। किसी ने किसी ने बता दिया और किसी ने नहीं बताया। अप्रत्यक्ष रूप से किसी के दिमाग में चल रहा था तो आप वो भी नोटिस में दे लें कि ये करने से क्या करना है और ये हो जाए तो हमें कौन सा वीडियो देखना है। तो मैंने बता दिया, सारे वीडियो मैंने बना रखे हैं और इससे भी ज़्यादा मैंने वीडियो बना रखे हैं। आपके मन में इन 10 सवालों के अलावा भी कोई सवाल हो तो मेरे व्हाट्सएप पे आप भेज दीजिए। यूट्यूब पे जो वीडियो आते हैं उनके नीचे कमेंट कर दीजिए। सभी सवालों को मैं ध्यान में रखते हुए एक वीडियो और बना दूंगा, उसमें मैं जो जो सवाल होंगे उसके उत्तर मैं दे दूंगा और आपके सवालों के उत्तर सारे मेरे वीडियो में हैं। आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाइए, yogacharya bajrang सर्च कीजिए, मेरा चैनल खुल जाएगा और सारे वीडियो आ जाएंगे। फिर भी नहीं आए तो मेरे पास व्हाट्सअप कर दीजिए, आपकी जो समस्या है उससे संबंधित वीडियो मैं आपके पास भेज दूंगा।
आज का वीडियो इसी पे था। फिर कह रहा हूँ, जो मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो मेरे पुराने साथी हैं, मेरे पुराने सदस्य बने हुए हैं, वो चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, और हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप शेयर करेंगे तो किसी के मन में प्रश्न चल रहा होगा, उससे संबंधित वो वीडियो उसके पास भेज देना। तो आप मेरे साथी हैं, आप सभी साथ दें मेरा। और एक मुहिम है घुटनों का दर्द, घर बैठे फ्री का इलाज करें। बहुत लोग परेशान हैं घुटनों के दर्द से, आप भी ये सेवा कर सकते हैं वीडियो को शेयर करके। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। जय हिंद।